Bollywood की फिल्में बिना हीरोइन और गानों के एकदम अधूरी है। बीते कई सालों में इंडस्ट्री काफ़ी बदल चुकी है। पहले के ज़माने में बनी किसी किसी फिल्म में ही बोल्ड सीन देखने को मिलते थे, लेकिन आज के माहौल को देखते हुए ये काफ़ी नॉर्मल हो चुका है। ऐसे में आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको Bollywood की उन अदाकाराओं के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्होंने डेब्यू फिल्म में ही बोल्डनेस की सारी हदें पार कर दी थी, जिसे देखने के बाद दर्शक भी दंग रह गए थे। तो जानने के लिए हमारे साथ इस वीडियो के एंड तक बने रहें और अगर आप भी Bollywood की फिल्में देखना पसंद करते हैं तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें। Esha Gupta. सबसे पहले बात करते हैं Bollywood की बोल्ड अभिनेत्री Esha Gupta की। बता दें कि Esha Gupta ने Bollywood के सीरियल किसर के नाम से मशहूर एक्टर इमरान हाशमी की फिल्म जन्नत टू से Bollywood में डेब्यू किया था। इस फिल्म में दोनों के बीच कई इंटीमेट सीन्स फिल्माए गए थे और इस सीन्स की वजह से ये फिल्म काफ़ी सुपरहिट साबित हुई थी। माही गिल। Bollywood इंडस्ट्री की बोल्ड अदाकाराओं में से एक माही गिल ने भी दर्शकों के बीच अपनी एक्टिंग से अलग पहचान बनाई है। माही गिल ने मशहूर अनुराग कश्यप की फिल्म देवडी से Bollywood में डेब्यू किया था। इस फिल्म में एक्ट्रेस ने कई बोल्ड सीन्स दिए थे, जिसे देखने के बाद दर्शक भी हैरान रह गए थे। Mallika Sherawat. दोस्तों, Mallika Sherawat भी Bollywood की बोल्ड अदाकाराओं में से एक मानी जाती है। मल्लिका ने Bollywood डेब्यू फिल्म ख्वाहिश से किया था। इस फिल्म में एक्ट्रेस ने सत्रह किसिंग सीन्स दिए थे, जो वाकई हैरान कर देने वाली बात है। manara Chopra. दोस्तों, manara Chopra ने फिल्म जिद से Bollywood में अपने करियर की शुरुआत की थी। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर तो फ्लॉप साबित हुई, लेकिन मनारा के बोल्ड सीन्स ने आज भी दर्शकों के बीच अलग ही पहचान बना रखी है। Paoli dam. दोस्तों, Paoli dam का नाम भी इस लिस्ट में शामिल है। बंगाली सिनेमा के बाद एक्ट्रेस ने Bollywood में हेट स्टोरी से अपने करियर की शुरुआत की थी। पाओली ने भी इस फिल्म में एक से बढ़कर एक बोल्ड सीन्स दिए थे, जिसे देख दर्शकों के पसीने छूट गए थे। Poonam Pandey. Poonam Pandey Bollywood की बोल्ड अभिनेत्रियों में से एक है और Poonam Pandey ने भी फिल्म नशा में कई बोल्ड सीन्स दिए थे। इस सीन्स की वजह से एक्ट्रेस काफ़ी चर्चा में रही थी। Sonali Raut. Sonali Raut ने भी हिमेश रेशमिया की फिल्म द एक्सपोज से कदम रखा था। फिल्म में सोनाली मंदाकिनी से प्रेरित होकर बोल्ड अवतार में नजर आई थी। Sunny Leone. दोस्तों, Sunny Leone की तो बात ही निराली है, उन्हें भारत का बच्चा बच्चा जानता है। बता दें कि Sunny Leone ने जिस्म टू से एक्टिंग की दुनिया में कदम रखा था। फिल्म में एक्ट्रेस ने भर भर के बोल्ड सीन्स दिए थे, जिससे दर्शक इनके और भी ज़्यादा दीवाने हो गए थे। surveen Chawla. दोस्तों, surveen Chawla ने Bollywood में कदम रखने से पहले टीवी इंडस्ट्री में खूब नाम कमाया था। फिल्म हेट स्टोरी टू में surveen Chawla ने बोल्डनेस की सारी हदों को पार कर दिया था। तो दोस्तों, इन अभिनेत्रियों में से आपकी फेवरेट अभिनेत्री कौन सी है? आप हमें उनका नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं।